हेलो दोस्तों घर की लाइट यूटूब चनल में आपका स्वागत है मैं हूँ बिर्चेश कुमार यह है छे मोडूलर का सीट इसमें दो सोकेट यह है चिमनी का पॉइंट और यह सारे बकसे लगए हैं सीट तीन चार बकसे हैं और इसके हम पहले छे मोडूलर की वायरिंग कर देंगे पहले न्यूटूल् Κी टार पहले हम जोड़ देते हैं इसमें एक स्विच्व में द सोकिट शोड़ेगी, यानि एक स्विच्व में आप State चन्रॉल हो गी यह वह है वह भालि भाग में सार को जोड़ देंगे हैल वालिवाग सोकेट को जोड़ कर हम दूसरे सोकेट के अलवाले भाग में जोड़ेंगे इसको छेल के छेल के मरोड कर इसके बाद अलवाले भाग में जोड़ेंगे दूसरे सोकट के सोकट के हमेशा अलवाले भाग में ही जोड़ना चाहिए स्विच के साथ जो कंट्रॉल होता है ठीक है उसके बाद तार चेल के न्यूटल वाले भाग में जोड़ेंगे जिसमें N लिखा हो N N वाले भाग में इसको जोड़ेंगे न्यूटल के तार और चेल करता इसको काट को और चेल कर छोड़ देंगे क्योंकि बोर्ड की वाइरिंग करते बाद की उसके साथ हम इसको जोडेंगे निू्टल के साथ हुआ अब जोड़ेंगे हम अर्थ कितार कि जो फुर मैं अबड़ वा बहाग में पाय करिए इसको जोड दिया है ऑभ इसकी वायरिंग क्रेंगा सबसर पहले हम न्यूट्रल कितार को जो वारिंग की हुई है बोर्ड के अंदर न्यूट्रल कितार को जोड कर इसके सोकिट के न्यूटल वाले भाग में जोड़ेंगे जिसमें एन लिका हो दूसरे भाग में पहले भाग में तो हमने जोड़ दिया था अब इसको दूसरे भाग में जोड़ेंगे दूसरे भाग में जोड़ेंगे अच्छी तरह से टाइट कर देंगे इसको टाइट केट दिया उसके बाद हम जो ये जो चमनी वे दिखते उच्चुमनी के जो थाईरिंग की हुई है चमनी का पॉइंट इस की तार हम यहां पर जोड़ेंगे यह चमनी की तार यहां जोड़ दी है उपर वाले भाग में फेज कितार तो नीचे आएगी, उपर वाले भाग में, पॉइंट को जोड दिया, उसके बाद है ये अर्थ कितार, इसको जोड देंगे उपर वाले भाग में, सोकेट के, सोकेट के उपर वाले भाग में जोड देंगे, ये पिली तार जो फैन बॉक्स से जोइंट करके अर् कितार जोइंट दिये है ठीक है उसके बाद है फेज कितार ओ वजुद का जटका ओ इसमें लाइव करेंट चल रही है जो साहिए किसी ने में में सी भी चालू कर दिये यह दो का फेज दिखा रही है टेस्टर के अंदर विदूद का जटका लगा है चलो इसका connection कर दिया हम देखते हैं light चालू कैसे देख लेते हैं किसी ने लगता है MCV चालू कर दिया isolator चालू कर दिया है किसी ने isolator चालू कर दिया है चलो कोई देखने के लिए धन्यवाद